Germany की Brokerage Firm Deutsche Bank का मानना है कि रुपए को सहारा देने के लिए RBI अपने Reserve से 30 बिलियन डॉलर आराम से इस्तेमाल कर सकता है। इसके बाद भी भारत में मुद्रा भंडार इतना बचेगा कि 10 महीने के आयात बिल को आ, किया जा सके भुगतान उसका। इस समय भारत का विदेशी मुद्रा भंडार पाँच सौ चौरानवे अरब डॉलर के करीब है और डॉलर के मुकाबले रुपया अपने निचले स्तर तिरासी के ऊपर कारोबार कर रहा है। इसके अलावा Deutsche Bank ने अपनी Report में कहा कि महंगाई घटने के और मौजूदा वित्त वर्ष में आर्थिक विकास दर छह दशमलव दो फीसद रहने के भी अनुमान है। सर, क्या RBI गिरावट को थामने के लिए ये तीस अरब डॉलर की जो सलाह आई है इस पर अमल कर सकता है?
Reserve बैंक के लिए ये समय काफ़ी संवेदनशील है। रुपया तिरासी के पार है, कच्चे माल कच्चे तेल की कीमतें पचानवे सौ के आसपास रहनी है। Reserve बैंक अपने विदेशी मुद्रा भंडार को किस सीमा तक खोल सकता है, क्योंकि विदेशी मुद्रा भंडार का इस्तेमाल रुपए को सपोर्ट देने में जब जब हुआ है रुपए की गिरावट और ज़्यादा बढ़ी है।
बढ़ेगी।
एक किस्म का साइकोलॉजिकल निगेटिव इम्पैक्ट आता है करेंसी मार्केट पर। भारत ने अभी तक 12 महीने 13 महीने का इंपोर्ट कवर बनाकर रखा है। अगर RBI ने एग्रेसिव इंटरवेंशन किया और इंपोर्ट कवर 10 महीने से 8 महीने के लेवल तक आया तो रुपए पर और ज़्यादा दबाव बनेगा। तो पहली चीज़ ये कि Deutsche Bank की, की Report को इस रोशनी में भी देखना होगा। दूसरे महत्वपूर्ण बात है कि Reserve बैंक अब रुपए की गिरावट गिरावट को का आ, के लाभ को लेकर नए सिरे से सोचना शुरू करेगा, क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था का निर्यात नहीं बढ़ रहा कमजोर रुपए के बाद भी। तो Reserve बैंक को यह भी सोचना होगा कि विदेशी मुद्रा भंडार की जो आवक है, जो सप्लाई है करंट अकाउंट में खासतौर पर विदेशी मुद्रा की, वो कहाँ से आएगी। अगर भारत के निर्यात निगेटिव रहते हैं, नकारात्मक रहते हैं, जो हमने देखा, आयात में तेज बढ़ोतरी और आयात की लागत भी बढ़ रही है रुपए की कमजोरी के कारण भी, और वैसे भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इन्फ्लेशन इंपोर्ट होकर हमारे यहाँ आ रही है, उसे देखते हुए, और विदेशी मुद्रा और भारत के, के शेयर बाजार में विदेशी निवेशकों का निवेश वॉलेटाइल है। ऐसी स्थिति में Reserve बैंक को ये चुनना होगा कि रुपए को थोड़ा और गिरने, धीमे धीमे क्रमशः कमजोर होने दिया जाए और जो विदेशी मुद्रा भंडार की सिक्योरिटी है उसे मेंटेन रखा जाए, या फिर रुपए में तेज गिरावट को रोकने के लिए बाजार में में डॉलर छोड़े जाएं। मौद्रिक नीति में शायद जो अगली समीक्षा होगी उसमें इस बात के हमें कुछ संकेत मिल सकते हैं।